Welcome to Vidula creation. आज का हमारा प्रोजेक्ट है crochet easy earrings. Last time में मैंने आपको एक इयरिंग का ट्यूटोरियल शेयर किया था। फ्रेंड्स, नए नए ट्यूटोरियल का नोटिफिकेशन मिलने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। चलिए इस प्रोजेक्ट को हम स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे hundred percent pure cotton thread का यूज़ किया है। क्रोशा needle है zero point seventy five mm, क्योंकि ये थ्रेड बहुत ही थिन है। हमने यहाँ पे मोती लिया है और needle और ये लूप्स, ओपन लूप्स हम यूज़ करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम थ्रेड को फिंगर्स के थ्री फिंगर्स को ट्वेंटी टाइम्स रैप कर लेंगे। ये मैंने ट्वेंटी टाइम्स रैप करके ले लिए हैं। इस तरह से कुछ दिखेगा। देन हम यहाँ पे अपने क्रोशा needle से ये जो ट्वेंटी टाइम्स थ्रेड हमने रैप किया है, इसे हम इस तरह से लेकर स्लिप स्टिच करेंगे। ओके, ये सिंगल क्रोशिया बना लिया, ये फर्स्ट हो गया हमारा। देन ये सेकंड सिंगल क्रोशिया, ये थर्ड सिंगल क्रोशिया। इसी तरह से हमें टोटल बारह सिंगल क्रोशिया यहाँ पे बनाने हैं। टोटल बारह सिंगल क्रोशिया। ये राउंड हमने कंप्लीट कर लिया। बारह सिंगल क्रोशिया बनने के बाद हम और एक बार ये करके थ्रेड को सिक्योर कर लेंगे। इस तरह से कुछ हमारा ये इयररिंग्स का स्टार्टिंग लुक दिखेगा। इसे हम दोनों को मोड़ के जो एक्स्ट्रा थ्रेड था उसे हम रैप करेंगे और दोनों एजेस को जॉइंट करेंगे। अब यहाँ पे गांठ लगाएंगे। जितनी बार ल-, आप लगा सकते हो गांठ लगा सकते हो। इसे एकदम टाइट सिक्योर करना है।
इस तरह से ये कुछ दिखने लगेगा। ये स्टार देखिए। अब हम लूप लगा के एक थ्रेड यहाँ पे जो स्टार्टिंग का जो चेन स्पेस है उसमें इस लूप को, थ्रेड को हम जॉइन कर लेंगे। थ्रेड जॉइन करके हम यहाँ पे दो चेन्स बनाएंगे, वन एंड ये टू। टू चेन्स बनने के बाद हम नेक्स्ट चेन स्पेस में, नेक्स्ट चेन स्पेस में डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमारा फर्स्ट डबल क्रोशिया बना है। देन सेम चेन स्पेस में और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो डबल क्रोशिया बन गए। अब नेक्स्ट चेन स्पेस में और दो डबल क्रोशिया बनाएंगे तो ये तीन बन जाएंगे। ये हमारा फोर्थ डबल क्रोशिया है। नेक्स्ट चेन स्पेस में और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमारा फिफ्थ डबल क्रोशिया हो जाएगा। अब हम दो चेन्स बना के लेंगे। नेक्स्ट चेन स्पेस में इस दो चेन्स को हम यहाँ पे ज्वाइन कर लेंगे और जहाँ से हम स्लिप नॉट लगा के दो चेन्स को हम ज्वाइन करते हैं उसी प्लेस में हम और दो चेन्स बनाएंगे हम नेक्स्ट राउंड के लिए। Then same chain space one double crochet. इसी तरह से हमें three time same procedure repeat करना है। Same two chains, five double crochet, two chains. ये देखिए ये कंप्लीट हो चुका है। एक्स्ट्रा थ्रेड हम कट कर लेते हैं और एक्स्ट्रा थ्रेड कट कर लेने के बाद हम इसे, इसे भी सिक्योर कर लेंगे। इसकी भी एक गांठ लगा देंगे। इस नॉट से हम इसे सिक्योर करके रख देंगे।
इस तरह से हमारे इयररिंग्स का ये स्टार्टिंग लुक दिखने लगा है। एक्स्ट्रा थ्रेड जो है हम इसे कट कर लेते हैं और दोनों इयररिंग्स को हम मेजर करके इक्वल साइज़ में हम दोनों के थ्रेड कर लेते हैं। एक्स्ट्रा थ्रेड जितने भी हैं हम कट कर लेते हैं। कि जो भी इस तरह से दिखेंगे कट कर लीजिए। अब हम इसमें लूप्स जॉइंट करेंगे। मैंने needle ली है, सेम थ्रेड जो क्रोशिया इयरिंग के लिए यूज़ किया है वही थ्रेड हमें यूज़ करना है। इस तरह से हम इयररिंग्स के पीछे साइड में मिडल में आके ये थ्रेड देखिए, इस तरह से आप needle को साथ आप थ्रेड इस तरह से सिक्योर कर लेंगे। जो हमने थ्रेड को नॉट लगाई है वो नॉट यहाँ पे देखिए मिडल में सिक्योर हो जाएगी। पर्ल लेंगे, मोती लेंगे, यहाँ से मोती को हम यहाँ पे थ्रेड में पिरो देंगे। उसके बाद जो ओपन लूप है हमारा, उस ओपन लूप का जो उसे भी हम थ्रेड में इसे पिरो देंगे और लूप को थ्रेड में पिरोने के बाद फिर से एक बार needle को रिवर्स में उस मोती में से निकालेंगे। कुछ इस तरह से ये फिट बैठ जाएगा। अब इसे और हम फिट करने के लिए या सिक्योर करने के लिए हम जो इयरिंग के जो बैक साइड है, पीछे का जो साइड है, वहाँ पे हम इसे नॉट लगाएंगे, गांठ लगाएंगे। एक दो इस तरह से आप गांठ लगा सकते हैं, जिससे ये हमारा थ्रेड और हमारा जो भी वर्क है सिक्योर रहेगा। एक्स्ट्रा नॉट लगा देंगे और एक्स्ट्रा जो थ्रेड है उसे कट कर लेंगे। ये हमारे इयररिंग्स बहुत ही खूबसूरत और ट्रेंडी बन चुके हैं। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।